हाय गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? So guys welcome to your own YouTube channel. और गाइस जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि मैं बहुत टाइम बाद अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। सो गाइस उसके कुछ पर्सनल रीजंस थे, हम उसकी तरफ नहीं बढ़ेंगे, वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। सो गाइस हम सीधा वीडियो के टॉपिक के ऊपर आ रहे हैं, जो कि आप देख सकते हैं मार्केट ने एक बहुत तेज़ी से गिरावट दिखाई थी, उसके बाद हम देख रहे हैं एक रिकवरी आ रही है। अब गाइस ये जो रिकवरी आ रही है निफ्टी पे या मार्केट पे, हम देख सकते हैं कि ज़्यादातर लोग जो ये सोच रहे हैं वो सोच रहे हैं कि जो ये बॉटम बना था 7800 के आसपास, वो एक बॉटम बन चुका है और अब उससे नीचे मार्केट नहीं जाएगी, अब हम शायद अपने टॉप की तरफ बढ़ना शुरू कर रहे हैं। ये हम जो है पर्टिकुलर न्यूज़ देख रहे हैं कि क्रूड ऑयल इतना नीचे आ चुका है, हमारी इकोनॉमी में थोड़ी स्टेबिलिटी नहीं है, तो उसकी वजह से मार्केट दोबारा नीचे गिर सकती है। तो गाइस पूरा रीज़न क्या है और टेक्निकल्स क्या बता रहे हैं, तो निफ्टी की हम पूरी चार्ट की स्टडी करेंगे इस वीडियो में। हम तीन टाइम फ्रेम में स्टडी करेंगे और तीनों टाइम फ्रेम में आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा, कुछ नए पैटर्न सीखने को मिलेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए लर्निंग वाइज भी बहुत अच्छी होने वाली है और साइड बाय साइड आपको पता भी चल जाएगा आपको निफ्टी के अंदर ट्रेड कैसे लेना है। सो गाइस हम टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और सीधा बढ़ते हैं अपने निफ्टी के वीडियो की तरफ। सो गाइस हम चार्ट्स पे जाते हैं और चार्ट्स पे जाके स्टडी करते हैं क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं निफ्टी। गाइस हम तीन टाइम फ्रेम के अंदर जो स्टडी करने वाले हैं वो होगा अर्ली चार्ट, डेली चार्ट और वीकली चार्ट। हम सबसे पहले अर्ली चार्ट की तरफ बढ़ते हैं और अर्ली चार्ट पे जब हम स्टडी करेंगे तो आपको कुछ पर्टिकुलर कुछ पैटर्न्स एक दिखते वो मिलेगा, उसके बारे में आपको बताते हैं। गाइस सबसे पहले मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं जब मैंने ये पर्टिकुलरली ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है तो ट्रेंड लाइन पे हमें देखने को मिल रहा है कि हम जो बॉटम्स देख रहे हैं कि बॉटम यहाँ पर टेस्ट होते हुए दिख रहे हैं। फर्स्ट बॉटम हमें यहाँ पर ट्रेंड लाइन में टेस्ट होते हुए दिखा, सेकंड बॉटम दिखा, थर्ड बॉटम दिखा और शायद फोर्थ बॉटम भी यहाँ पर बन सकता है। सो ये इंडिकेट क्या कर रहा है? ये पर्टिकुलरली इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पर एक डेफिनेटली एक पैटर्न डेवलप हुआ है। वो पैटर्न मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये एक head and shoulder type pattern बनाने की कोशिश कर रहा है, जिसमें अपने लेफ्ट शोल्डर और अपना हेड बना चुका है और अपना राइट शोल्डर ये बनाने की कोशिश कर रहा है, जो कि डेफिनेटली अराउंड इस लेवल पे आपको बनते हुए दिख जाएगा, जो ये आप देख सकते हैं। गाइस ये एक तरीके का हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनाना है अर्ली चार्ट के अंदर। और अर्ली चार्ट पे आप देख सकते हैं कि अगर मैं बात करूं जो इसके लोज हैं वो हाई, जो इसके हायर लोज बन रहे हैं, यानी कि जो इसके लो प्रीवियस लो से ऊपर बन रहे हैं, तो ये पॉजिटिव साइन होता है, यानी कि जो लो हैं वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। दूसरी बात हम देख रहे हैं कि जो इसके हाइज हैं वो हाइज लोअर हाइज बन रहे हैं, यानी कि जो पिछला हाई था और जो अब का हाई है वो अब का हाई पिछले हाई से थोड़ा नीचे बन रहा है, यानी कि लोअर हाइज बन रहा है। सो मार्केट अगर हम हायर लोज हायर हाइज की बात करें तो वो एक प्रॉमिसिंग हमें नहीं बता रही है। उसके हिसाब से हमें लगता है कि उसके बेसिस में हमें निफ्टी को अर्ली चार्ट में जज नहीं करना चाहिए।
पर जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि हमें यहाँ पर एक पर्टिकुलर लेवल देखने को मिल रहा है, हम सजेस्ट कर सकते हैं कि इस लेवल से अगर ये लेवल जो है वो लेवल ये वाला ब्रेक करती है तो इस लेवल से हम एक गिरावट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब जो गिरावट एक्सपेक्ट करेंगे वो सबसे पहली गिरावट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दोबारा अपने प्रीवियस बॉटम तक जाने की कोशिश करेगी, जो कि इसका अराउंड अगर हम मान के चले जो इसका लेवल है वो अराउंड होगा 8900 का लेवल। अगर हम बात करते हैं यहाँ से नीचे जाता है तो पर्टिकुलरली इसका टारगेट क्या हो सकता है, तो अगर हम इसके टारगेट को फाइंड करने की कोशिश करते हैं, सो गाइस जनरली जो टारगेट होता है वो राइट शोल्डर जो होता है, जो राइट शोल्डर बनाता है उसका जो डिफरेंस होता है उतना हम टारगेट लेकर चलते हैं। अगर हम इसके टॉप की बात करते हैं जो कि 9345 है, और अगर हम इसके बॉटम की बात करते हैं जो कि 9070 है अराउंड, अगर हम मान के चले 300 पॉइंट का, तो यानी कि जब ये लेवल ब्रेक करेगी तो वहां से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये यहाँ से 300 पॉइंट की गिरावट दिखा सकता है, यानी कि यहाँ से ये 8700 तक की लेवल्स आराम से दिखा सकता है हमें। तो ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न था जो कि हमें लग रहा है कि अर्ली चार्ट में एक बन सकता है और हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से एक डाउनफॉल हमें देखने को मिल सकती है। पर हमें ब्रेक वेट करना है इस लेवल के ब्रेक होने का, जो कि है 9050 का लेवल। 9050 का लेवल जैसे ही ब्रेक होता है जो रेड कैंडल बनती है, गाइस अब आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है वो मैं आपको बता देता हूँ। इस पर्टिकुलर सीन के अंदर आप देखेंगे कि यहाँ पर ये एक रेड कैंडल बनाती है और इसके नीचे ब्रेक होती है, तो हमें वेट करना है कि जो नेक्स्ट कैंडल होगी वो नेक्स्ट कैंडल इस पर्टिकुलर कैंडल को ब्रेक करके क्लोजिंग दे दे। जैसे ही यहाँ पर ये ब्रेक करके क्लोजिंग देती है, हम इस कैंडल पे ट्रेड ले लेंगे और यहाँ पर हमें कंफर्मेशन मिल जाएगी कि ये एक फॉल्स ब्रेकडाउन नहीं है और यहाँ से ये ऊपर जाने की कोशिश नहीं करेगा। सो यहाँ पर आपका पैसा सेफ रहेगा ज़्यादातर, और यहाँ पर आप अपने फिर टारगेट्स मेंटेन कर सकते हैं for a target of 8700। So guys ये था अर्ली चार्ट के अंदर जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था। अब हम बढ़ते हैं डेली चार्ट के अंदर नहीं, वीकली चार्ट के अंदर, जिसमें हम आपको सबसे पहले एक और चीज़ बताएंगे और उसके लिए मैं ये अपनी ड्राइंग जो मैंने बना रखी है उनको हटा देता हूँ। जी गाइस, अब मैं यहाँ पर इसे मैं अगर मैं जूम आउट करता हूँ तो यहाँ पर आपको पर्टिकुलरली वेट करिए। जी गाइस, यहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी मैं एक ट्रेंड लाइन एनालिसिस करने की कोशिश करूँगा और वो आपको बताएगा कि किस तरीके से हमें काम करना है। सो गाइस आप देख सकते हैं कि मैंने सबसे पहले टॉप को मिलाने की कोशिश करता हूँ, मतलब मैं रेजिस्टेंस को मिलाता हूँ। सो आप देख सकते हैं कि मैंने टॉप्स को जब ज्वाइन करा दो टॉप्स को और मैंने एक्सटेंड करा तो हमने देखा कि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन पर हमें देखने को मिल रहा है। उसी तरीके से अगर मैं बॉटम को ज्वाइन करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस लेवल पे हमें बॉटम पे एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है। और गाइस अगर मैं इस लेवल की बात करूँ तो ये 2008 अक्टूबर से ये ट्रेंड लाइन मैंने बनाना शुरू करी है, यानी कि अकॉर्डिंगली इसको हम मान के चल सकते हैं 11 साल हो चुके हैं। तो 11 साल पुरानी ये ट्रेंड लाइन है बॉटम की, और हम देख रहे हैं कि उसको बार बार ये पॉइंट को टेस्ट करके हम ऊपर की तरफ मूवमेंट करते हुए देखते हैं। बट अब अगर आप देखेंगे कि इसने पर्टिकुलरली इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पर तोड़ दिया था, और अगर हम बात करें ये मार्च के अराउंड था, ये शुरुआत जब मार्च की हुई थी तब हमने ट्रेंड लाइन को ब्रेक होते हुए देखा था, जो कि लेवल था three nine three three five का, आप देख सकते हैं। और हम देख रहे हैं कि दो तीन दिन पहले उसने दोबारा इसको रीटेस्ट करने की कोशिश करी है, जो कि आपको इस लेवल पे यहाँ पर देखने को मिल रही होगी, ये देख सकते हैं। जब इसने इस लेवल को ब्रेक करा, जो कि 11 साल पुरानी सपोर्ट की ट्रेंड लाइन थी, और जब नीचे गया दोबारा अब ये ऊपर आया है और यहाँ पर दोबारा आप देख सकते हैं कि इसको रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, जो कि पहले इसके लिए सपोर्ट का काम होता था। आपको मैं यहाँ पर दिखाता हूँ, आप एक बार पॉइंट आउट करिएगा जी गाइस, ये आप देख सकते थे ये इसके लिए एक सपोर्ट का काम करता था पहले, ये वाली जो ट्रेंड लाइन थी, और जब ये यहाँ से नीचे गया, अब अब ऊपर आ रहा है, तो आप ये देख सकते हैं ये इसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। सो हम मान के चल सकते हैं कि अगर आपने इस लेवल पे शॉर्ट नहीं करा, अगर आपने इस लेवल पे शॉर्ट नहीं कर पाए तो आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है यहाँ पर शॉर्ट करने के लिए। और यहाँ से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से जो डाउनफॉल आएगी वो शायद अपने बॉटम को भी ब्रेक कर सकती है, या फिर अपने बॉटम तक तो टारगेट लेकर जा सकती है। तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये हमारा एक टारगेट हो सकता है। अब इसे कंफर्म कैसे करना है वो अब हम चलते हैं और इसके ऊपर स्टडी करते हैं। सो उसके लिए पहले मैं ये ड्राइंग्स हटा देता हूँ और फिर हम आपको दिखाते हैं कि इसके ऊपर स्टडी कैसे करनी है। गाइस आप देख सकते हैं जैसे कि ये टॉप है और ये बॉटम है, तो मैं एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल ड्रॉ करता हूँ। फिबोनाची लेवल जब मैं टॉप से लेके बॉटम तक ड्रॉ करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये आपको लेवल्स कुछ दिख रहे होंगे। ये लेवल्स है 38.2% रिट्रेसमेंट लेवल, यानी कि जो इसने गिरावट दिखाई है, जो इसने फॉल दिखाया है, अपने फॉल का 38% तक ये रिकवर कर चुका है। और आप देख सकते हैं एग्जैक्ट ये 38 का जो लेवल है वो है 9397 का। और अगर आप देखेंगे एग्जैक्ट वही ट्रेंड लाइन है जो कि 11 साल पुरानी थी, जो कि यहाँ पर एक हर्डल का काम कर रही है। आप देख सकते हैं एग्जैक्ट जो इसने वीकली जो हाई मारा है, आप देख सकते हैं 9390 का ही मारा है, और जो कि 38.2% का एक रिट्रेसमेंट लेवल है। यानी कि तीन चीज़ें बता रही है, थ्री पॉइंट्स हमें कंफर्म कर रही है कि यहाँ पर एक डाउनफॉल हमें देखने को मिल सकती है इस लेवल से। सो, आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग अगर यहाँ पर भी शॉर्ट करना चाहते हैं, अगर अभी जब निफ्टी की अगर हम बात करें तो निफ्टी जो ट्रेड कर रहा है वो कर रहा है अराउंड 9154 पे।
अगर आप एक स्टॉप लॉस लेकर चलते हैं, अगर आप शॉर्ट की तरफ लेकर चल रहे हैं, तो अगर आप एक स्टॉप लॉस लेकर चल रहे हैं तो आप एक स्टॉप लॉस लेकर चल सकते हैं nine zero four zero zero के ऊपर का एक, आप एक स्टॉप लॉस लेकर चल सकते हैं। टारगेट जो हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं, पर्टिकुलर जो हम एक टारगेट एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं, वो टारगेट सबसे पहली बात तो ये लाइन हो सकती है जो कि इसका 282% का रिट्रेसमेंट लेवल है, जो कि अराउंड आ रहा होगा, आ, मान के चल सकते हैं 8900 का। अगर हम सेकंड टारगेट की बात करते हैं, जो सेकंड टारगेट है वो सेकंड टारगेट है अराउंड 7800 का लेवल। सो इसके बेसिस पे अगर आप काम करके चलेंगे तो मुझे लगता है कि आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देकर जा सकता है। एक सेकंड गाइस। सो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। सो, अब हमें किस तरीके से काम करना है, अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगली कैंडल जो बनेगी, अगर अब जो वीकली स्टार्ट होगा, जब हम मंडे से देखेंगे नया वीक स्टार्ट होगा, तो यहाँ पर एक नई कैंडल डेवलप होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि एक कैंडल एक वीक के बारे में बता रही है। सो, जैसे ही नेक्स्ट कैंडल इस वीक कैंडल के नीचे क्लोज होती है, बॉडी के नीचे क्लोज होती है, जो कि अराउंड लेवल निकल के आ रहा है 9150 का लेवल, सो हम वहां पर एक शॉर्ट पोजीशन इनिशिएट कर देंगे और जो हमारा टारगेट होगा वो टारगेट होगा बॉटम का लेवल, जो कि 7500 का लेवल है। अब हम बढ़ते हैं डेली चार्ट के अंदर, तो यानी कि अगर हम बात करें डेली चार्ट पे जाते हैं और डेली चार्ट पे जब मैं अगर ये सारी चीज़ें हटा देता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी एक पर्टिकुलरली एक पैटर्न डेवलप हो रहा है। तो आप देख सकते हैं मैंने जो ये अप मूव स्टार्ट हुई है बॉटम से, उस पर मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी है और हायर साइड पे भी अगर मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करता हूँ, ये आप देख सकते हैं जी। सो आप देख रहे हैं कि जो ये फॉल आई है, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, एक सेकंड। आप देख रहे हैं कि यहाँ से जो एक हमने एक फॉल देखने को मिली है, फॉल देखने के बाद हम देख रहे हैं कि यहाँ पर एक राइजिंग अपवर्ड आ रहा है, यानी कि ये जो फॉल की थी उसकी जो गिरावट थी उसको कवर करने की कोशिश कर रहा है। और आप कवर देख सकते हैं कि इसने कहाँ तक करा, 38.2% तक ये ऊपर बढ़ सक बढ़ चुका है, यानी कि अपनी गिरावट का 38% ये कवर कर चुका है। अब आपको देखना है कि ये जो ऊपर की तरफ मूवमेंट दिखा रहा है ये क्या कर रहा है, ये आप देख सकते हैं, यानी कि ये हायर हाइज हायर लोज दिखा रहा है। ये आप देख सकते हैं हायर हाइज हायर लोज दिखा रहा है। ये अब आप देख सकते हैं कि मैंने आपको यहाँ पर दिखाया, ये है एक bull trap, इसे हम कहते हैं bull trap होना। आप लोग समझ रहे हैं हायर हाइज हायर लोज दिखा रहा है, यानी कि अब मार्केट में एक रिकवरी आ गई है, रिवर्सल आ गया है। पर गाइस ये रिवर्सल फेल होता है जनरली, क्योंकि ये जो पैटर्न बन रहा है इस पैटर्न को हम कहते हैं राइजिंग वेज।
ये pattern generally guys rising rising wedge कहलाया जाता है डाउनवर्ड के अंदर। राइजिंग वेज जनरली मीन्स होता है कि एक रिवर्स आना। अब आप अगर ये राइजिंग वेज एक डाउनवर्ड पे आता है तो यानी कि यहाँ पर हम एक शॉर्ट पोजीशन अगर इनिशिएट करते हैं, आप देख सकते हैं कि ये जैसे ये हमने गिरावट देखी, आप यहाँ पर देख सकते हैं, उसके बाद एक रिकवरी हो रही है। तो अगर यहाँ से जो गिरावट आएगी वो दोबारा इसको बॉटम तक लेकर जा सकती है या फिर उसके नीचे भी लेकर जा सकती है। सो यानी कि हमने देखा है गिरावट आई, गिरावट आने के बाद ये एक रेंज में चला गया, रेंज में आने के बाद आप देख सकते हैं हायर हाइज हायर लोज बना रहा है और ये एक bull trap है। अब हमें वेट करना है इस पर्टिकुलर चैनल के ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन होने का, जो कि अराउंड आ रहा है 9050 पे। अब आप देख सकते हैं कि जब हमने हेड एंड शोल्डर बनाया था अर्ली चार्ट के अंदर, वो भी यही सजेस्ट कर रहा था कि इस लेवल के ब्रेकडाउन होने का वेट करो और फिर हम शॉर्ट पोजीशन बनाएंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पर भी यही सजेस्ट कर रहा है जो कि राइजिंग वेज है कि इसके नीचे ब्रेकडाउन होने का वेट करो। अब गाइस अगर हम इसके टारगेट फाइंड करने की कोशिश करें तो जनरली जो इसका टारगेट होता है वो होता है कि जो इसने राइजिंग वेज जहाँ से स्टार्ट करी है, इस पर्टिकुलर राइजिंग वेज इसने स्टार्ट करी है यहाँ से, और ये इसका बॉटम है। अगर हम इसके टॉप और बॉटम को लेते हैं तो वो हमें क्या बता रहा है, अगर इसका टॉप है जनरली ये वाला लेवल, हम पूरे राइजिंग वेज का टॉप नहीं लेंगे, हम सिर्फ इसका लेंगे। तो गाइस इसका जो टॉप आ रहा है वो आ रहा है nine G eight nine three eight का, और बॉटम तो गाइस आपको पता ही है जो इसका बॉटम है नाइन फाइव थ्री जीरो का। सो इसका टॉप क्या है, इसका टॉप है नाइन एट, अब आप यहाँ पर देखिए इसका टॉप है एट नाइन फाइव जीरो का और जो इसका बॉटम है वो है फाइव नाइन फाइव जीरो भी हम लेकर चल लेते हैं, चलिए कोई बात नहीं। सो अगर हम इसका डिफरेंस देखेंगे तो ये अराउंड आ रहा है चौदह सौ पॉइंट की गिरावट और हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर हम यहाँ से एक चौदह सौ पॉइंट की गिरावट एक्सपेक्ट करते हैं जो कि लेवल आ रहा है अराउंड नाइन जीरो फाइव जीरो का, जो कि यहाँ से इससे सौ रुपये ही ऊपर है, तो यानी कि इसका जो टारगेट आएगा वो टारगेट अराउंड आ रहा है सेवन सिक्स फाइव जीरो का। यानी कि अगर आप नाइन जीरो फाइव जीरो पे शॉर्ट करते हैं यहाँ पे, तो हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं कि ये दोबारा एक बार सेवन सिक्स फाइव जीरो पर आ सकता है, जो कि इसका लेवल आ रहा है, जो कि पैटर्न का टारगेट बता रहा है गाइस। अगर आप वीडियो खत्म होने के बाद गूगल में जाइए, गूगल में सर्च करिएगा rising wedge in a down trend, rising wedge in a down trend, तो आपको पता चल जाएगा ये डाउन ट्रेंड आने के बाद, ये जो डाउन ट्रेंड आती है उसके बाद जब ये राइजिंग वेज बनाता है तो कैसे इसके टारगेट फाइंड होते हैं और क्या ये एक मतलब प्रोबेबिलिटी इसकी कितनी होती है। तो अगर आप ये गूगल में सर्च करेंगे rising wedge in a down trend तो आपको पता चल जाएगा ये एक पैटर्न है जो मैं आपको बता रहा हूँ। और ये एक बहुत प्रोबेबिलिटी इसकी जो होती है वो कम से कम एट्टी परसेंट होती है कि ये नीचे जाता है और अपने टारगेट तक को मीट करता है। सो गाइस ये जो bull trap आपको देखने को मिल रहा है कि ये जो हायर हाइज हायर लोज बना रहा है, अब यहाँ पर ना फंसीए और यहाँ पर आप अपनी बाय की पोजीशन ना लीजिए। अब गाइस बाय की पोजीशन कब लेनी है? अब हम 100% श्योर नहीं हो सकते कि ये नीचे ही जाएगा, हमें ऊपर के भी चांसेस लेने चाहिए, हमें दूसरे चांसेस भी लेने चाहिए। तो आपको बाय पोजीशन या आपको फ्रेश बाय पोजीशन कब बनानी है? जब ये 9400 के ऊपर वीकली क्लोजिंग दे देता है। एक वीकली क्लोजिंग कैंडल अगर हमें 9400 लेवल के ऊपर मिलती है तो ही हम अपनी निफ्टी के अंदर बाय पोजीशन बनाएंगे। तब हमारा जो टारगेट होगा वो होगा अराउंड 10,000 लेवल का। अब वो कैसे आया वो भी मैं आपको बता देता हूँ, उसके लिए हमें दोबारा वीकली चार्ट के अंदर जाना पड़ेगा, तो वो मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। तो उसके लिए मैं ये जो मैंने बना रखी थी वो मैं इरेज कर देता हूँ और हम बढ़ते हैं वीकली चार्ट की तरफ। जी गाइस, अब हम वीकली चार्ट की तरफ जब बढ़ रहे हैं और जब मैं एक बार दोबारा फिबोनाची रिट्रेसमेंट बना रहा हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये देखिएगा, ये मैंने एक दोबारा फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर दिया। अब आप देख पा रहे हैं कि ये जो लेवल निकल के आ रहा है यहाँ पे, इसने एग्जैक्ट इसी लेवल पे 38.2% रिट्रेसमेंट लेवल पे अपना हाई मारा और वहां से हमने एक गिरावट देखी जो कि अराउंड लेवल में निकल के आ रहा था 39831 का। ये लेवल आप देख पा रहे हैं। तो अगर हम अप्रॉक्स लेकर चले तो 9400 है। अब ये जैसी इस पर्टिकुलर 38.2% रिट्रेसमेंट लेवल को, यानी कि इसकी जो पी आज की जो वीकली की जो क्लोजिंग हमें देखने को मिल रही है, इसके ऊपर अगर अगली वीकली क्लोजिंग, जब हम इस वीकली क्लोजिंग की बात कर रहे हैं, वो कैंडल क्लोज हो जाती है तो इसका जो टारगेट होगा वो होगा 50% रिट्रेसमेंट लेवल, जो कि है 9963। अगर हम अप्रॉक्स लेकर चलते हैं यानी कि 10,000 का लेवल भी निफ्टी दिखा सकता है जैसे ये 9400 के ऊपर अपनी वीकली क्लोजिंग देता है। गाइज मैं क्लोजिंग की बात कर रहा हूँ, ये नहीं कि 9400 के ऊपर गया और वीक एंड होने पे यानी कि फ्राइडे क्लोज होने पे वो उसके नीचे बंद हो रहा है। मैं ये चाहना चाह रहा हूँ कि जब मंडे को मार्केट ओपन हुईगी और मंडे से लेके फ्राइडे तक ये ट्रेड करेगी तो फ्राइडे को हम देखना चाहें कि 9400 के ऊपर अगर क्लोजिंग देखने को मिलती है तो ही हम अपनी निफ्टी में फ्रेश बाय पोजीशन बनाएंगे। इस लेवल के ऊपर हम अपनी फ्रेश बाय पोजीशन बनाएंगे। टारगेट हमारा ये होगा। स्टॉप लॉस आपको मैं तब नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा जब हम इसके ऊपर निकलेंगे। तो आपको मैंने दोनों सिनेरियो बता दी हैं थ्रू फिबोनाची रेशियो। शॉर्ट करना है आपको 9050 के नीचे जब क्लोज होती है 9, आप देख सकते हैं यहाँ पे, मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ। ये एक चैनल है, मार्केट आप देख रहे हैं चैनल के अंदर ट्रेड कर रही है, चैनल को ब्रेक करा, ऊपर आई। अब आपको किस तरीके से काम करना है, जब ये चैनल ये आती है और जब नेक्स्ट कैंडल हम देखते हैं प्रीवियस कैंडल को ब्रेक करेगी जो कि नाइन जीरो डबल नाइन हंड्रेड ही होगा, हम ये मान के चलते थे। तो यहाँ पर आपको शॉर्ट पोजीशन इनिशिएट कर लेनी है। आप नेक्स्ट मंथ की एक पुट ऑप्शन लेकर चल सकते हैं, आप फ्यूचर शॉर्ट कर सकते हैं नेक्स्ट मंथ का, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको अच्छा खासा डाउनफॉल दे देगा। अब गाइस ये डायरेक्टली सीधा डाउनफॉल नहीं आएगा, यहाँ से ये नीचे जाएगा, फिर ऊपर आने की कोशिश करेगा, फिर नीचे जाएगा, फिर ऊपर। तो आपको ऐसे ऐसे लेवल्स पे अपनी प्रॉफिट टेकिंग कर लेनी है और इस लेवल पे आपको दोबारा एक बार शॉर्ट बना लेना है। सो गाइस इसी के लिए मैं नेक्स्ट वीडियोस अपनी जब भी लेकर आऊँगा तो लेकर आऊँगा, यानी कि यहाँ पर आप अपनी बाय पोजीशन करिए या फिर अपनी यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन इनिशिएट करिए। डेली आपको निफ्टी के अंदर अपडेट्स नहीं मिलेंगी, जब भी हमें चांसेस हो बेस्ट बाय पोजीशन या बेस्ट शॉर्ट पोजीशन की निफ्टी के अंदर, तभी मैं आप लोगों के लिए वीडियोस लेकर आऊँगा। सो गाइस मैं इसको एक बार अरेज कर देता हूँ और मैं आपको एक बार दोबारा बता देता हूँ आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है। तो हम दोबारा एक बार ऊपर चले जाते हैं। जी गाइस सेफ हम पोजीशन में आ गए हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार बता देता हूँ आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है। गाइस करंटली अभी निफ्टी जो ट्रेड कर रहा है वो ट्रेड कर रहा है 9154 पे, ठीक है। ट्रेड आपको सेल का कब लेना है? सेल का ट्रेड आपको लेना है बिलो 9050 का, ठीक है। टारगेट क्या होगा? हम लॉन्ग टर्म की बात कर रहे हैं, यानी कि long term in the sense एक स्विंग ट्रेड लेकर चल रहे हैं निफ्टी के अंदर सेल का, तो हम मान के चल रहे हैं कि वो, एक सेकंड गाइस, या तो निफ्टी का अगर हम स्विंग ट्रेड का टारगेट लेकर चल रहे हैं तो जिस हिसाब से हमें हेड एंड शोल्डर पैटर्न ने बताया और जिस हिसाब से हमें ये जो चैनल की रेंज बताई है, राइजिंग वेज बता रही है, ये प्रोबेबली टारगेट अगर हम फर्स्ट टारगेट की बात करते हैं तो फर्स्ट टारगेट जो अराउंड आ रहा है वो यहाँ पर आ रहा है 8800 का। 8800 का लेवल कैसे आया, जो कि हमने अर्ली चार्ट में हेड एंड शोल्डर पैटर्न देखा था। अगर हम सेकंड टारगेट की बात करें जो कि राइजिंग वेज बता रही है, वो की आ रहा है 7650 का लेवल, ठीक है। स्टॉप लॉस कहां पर मेंटेन करना है? स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करना है सेवेंटी सॉरी 9400 का, वो भी क्लोजिंग बेसिस के अंदर। ये नहीं कि 9400 टेस्ट कर गया, छू गया तो आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, नहीं। जब तक वीकली क्लोजिंग इसके ऊपर बंद नहीं होती है तब तक आपको इस पोजीशन से नहीं निकलना है, ठीक है। अब आपको मैं बाय साइड की अगर बताऊं तो बाय साइड में मतलब आपको कैसे ट्रेड करना है, तो आपको बाय करना है अबव 9400 वीकली क्लोजिंग बेसिस के अंदर। टारगेट आपका क्या होगा? टारगेट आपका होगा 10,000 का लेवल, जो कि 600 पॉइंट ऊपर है। स्टॉप लॉस आपको क्या लगा के चलना है?
9050 का, जो कि हमारा एक सेलिंग पॉइंट था, ठीक है। तो इस लेवल से अगर आप ट्रेड करेंगे तो आप डेफिनेटली प्रॉफिट कमाएंगे। अब गाइस देख लीजिए, सीधा नीचे नहीं जाएगा, यहाँ पे बीच में आपको यहाँ पर एक हर्डल्स दिखेंगी, तो यहाँ पर जब शॉर्ट करने का टाइम आएगा तब मैं एक वीडियो बनाऊंगा। यहाँ पर एक दोबारा नीचे गिरने के बाद बाय करने का टाइम आएगा तो मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा। हर समय आप लोगों के लिए वीडियो नहीं बनेगी निफ्टी के अंदर। और गाइस कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा कि और किस पर्टिकुलर आप कोई स्टॉक से रिलेटेड अगर वीडियो चाहते हैं या आप कुछ और नया पर्टिकुलर पैटर्न के बारे में सीखना चाहते हैं, वेज पैटर्न के बारे में जो मैंने आपको अभी डेली चार्ट के अंदर सिखाया है, या हेड एंड शोल्डर के बारे में अगर आप कुछ और डीपली में स्टडी करना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर बता सकते हैं। जो भी पर्टिकुलर क्वेरी के ऊपर जो भी आप लोग पूछना चाहते हैं उसके ऊपर जब सबसे ज़्यादा लाइक होंगे पर्टिकुलर कमेंट के अंदर तो उसकी वीडियो मैं आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगा। सो गाइस इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा गाइस, और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना भूलिएगा। और अगर आपने हमारे तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। सो गाइस इसी के साथ मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ, मिलता हूँ आपसे कल अगली वीडियो के साथ।